हेलो दोस्तों, this is Mithu and you are watching TechMind Mithu YouTube channel. So दोस्तों वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूं, जो Chrome Browser को ओपन करना है, फिर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ आपको दिखाने वाला हूं। तो क्या करना है, चलिए मैं कुछ टाइप करके आपको मैं दिखा देता हूँ। तो अरे यार ये कैसा आ गया, this site can't be reach. क्या दोस्तों आपका भी वैसा ही प्रॉब्लम आ जाता है जब किसी साइट पर आप जाते हैं तो साइट को खोलते नहीं बल्कि this site can't be reach ये प्रॉब्लम आता है। तो चलिए दोस्तों इसको फिक्स करते हैं और इस तरह से फिक्स करेंगे ताकि आपका इस तरह का प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगा। तो वीडियो को फटाफट एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मैं आपका साथ में हूँ मिठू, आप देख रहे हैं TechMind Mithu YouTube channel. तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा उसके ऊपर बात करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले अपना जो Chrome Browser है उसको आपको ओपन कर लेना है इस तरीके से, ठीक है। दोस्तों Chrome Browser को ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको एक इस तरह का ऑप्शन आपको शो हो रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों इस जगह से आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल ही जाएगा, उस जगह पर आपको कर देना है क्लिक, ठीक है। तो सेटिंग पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों इस जगह से आप आइए और यहाँ से प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस प्राइवेसी वाला ऑप्शन पर आपको कर देना है क्लिक। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए दोस्तों एक ऑप्शन आपको मिल जाता है जिसके ऊपर आपको लिखा है क्लियर ब्राउजिंग डाटा, यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। तो यहाँ से देखिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, साइड में देखिए टाइम रेंज आपको इस जगह से शो हो रहा है, यहाँ से देखिए लास्ट आवर आपको हो रहा है। तो आपको इस जगह से क्या करना है, लास्ट आवर पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये ऑल टाइम कर लेना है। ऑल टाइम करने के बाद आपको देखिए क्या करना है ना, एडवांस का आपको ऑप्शन मिला है इस साइड पे, तो यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक। ध्यान से देखिए बहुत ही सिंपल है और इस जगह से आपको कुछ नहीं इसका करना है, सिर्फ इस जगह से टाइम रेंज को लास्ट आवर है इसको इस जगह से क्लिक करके ऑल टाइम कर देना है। फिर देखिए नीचे आपको इस जगह से शो हो रहा है क्लियर डाटा, इस पर आपको कर देना है क्लिक। तो चलिए मैं इसको क्लियर डाटा कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों इस जगह से Chrome Browser का क्लियर डाटा हो चुका है। इस जगह से आपको गॉट इट पर क्लिक करना है। अभी आपको क्या करना है चलिए मैं आपको आगे बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से होम कर लेना है। होम करने के बाद आपको प्ले स्टोर आपको ओपन कर लेना है। दोस्तों प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको क्या करना होगा, जैसे कि सर्च बार पे आपको लिखना है वीपीएन, आपको लिखना है वीपीएन, ठीक है। वीपीएन लिखकर जैसे ही दोस्तों आप सर्च करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ से आपको क्या करना है, जैसे कि टर्बो वीपीएन फ्री, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद चलिए मैं इसको फटाफट इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। चलिए दोस्तों देखिए ये अभी शुरू हो जाएगा इंस्टॉल। तो देखिए दोस्तों ये जो एप्लीकेशन वो इंस्टॉल हो गया है। इसके बाद दोस्तों आपको ओपन पर क्लिक करके इस वीपीएन को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ मेन इंटरफेस इस तरह का देखने को मिलेगा। पर आने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर में देखिए एक क्रॉस का निशान आपको शो हो रहा है इस जगह से, तो आपको यहाँ से आपको कर देना है क्लिक। और दोस्तों यहाँ से क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, टैप टू कनेक्ट। तो आपको इस जगह पर आपको क्लिक करके इस वीपीएन को कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको कर देना है क्लिक, ठीक है।
तो मैं इस जगह से क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से कनेक्टिंग लिख रहा है, यानी कि थोड़ा देर बाद इस जगह से कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों इस जगह से वीपीएन कनेक्ट हो गया है। इसको इसको कर देना है, इस तरीके से होम कर देना है। तो दोस्तों अभी आपको क्या करना है, इतना करने के बाद दोस्तों फिर से आपको Chrome Browser आपको खोल लेना है। और खोलने के बाद चलिए फिर से एक नया टैब ओपन कर लेते हैं। और ओपन करने के बाद आपको वही वेबसाइट आपको इस जगह से डाल के सर्च करना है जो तब नहीं खुल रहा था। और दोस्तों इतना करने के बाद आपका जो प्रॉब्लम वो सॉल्व हो ही जाएगा। आप किसी भी वेबसाइट पर इस तरीक़ा से एक्सेस कर पाएंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए और भाई को सपोर्ट करने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले। तो मिलते हैं और एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अच्छा रहे, स्वस्थ रहे, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।